अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे भेजा। ये भैंस का भेजा है। ये मैंने एक भेजा लिया है जो मैंने धो के साफ़ कर लिया है। और मैंने ये कुछ मसाले लिए हैं और मैंने ये तीन प्याज लिए हैं जो मैंने बारीक बारीक काट लिए हैं इस तरीके से। उसके साथ मैंने लिया है ये दो चमचे लहसुन अदरक, ये हम भेजे के अंदर डालेंगे। और मैंने ये चार चमचे दही लिया है। मैंने ये कुछ गरम मसाला लिया है जिसमें मैंने एक चम्मच ज़ीरा लिया है, दो छोटी इलायची ली हैं, चार लौंगें ली हैं और सात से आठ मैंने ये काली मिर्चें ली हैं। और मैंने एक थो एक आधा चम्मच मैंने पिसा हुआ गरम मसाला लिया है जो मैं भेजा तैयार हो जाने के बाद में डालूँगी। और मैंने लिया है ये हरा धनिया और हरी मिर्चें जो हम भेजे के ऊपर जब हमारा भेजा तैयार हो जाएगा जब डालेंगे। मैंने ये तीन टमाटर ले लिए जो मैंने बारीक पीस लिए और एक चम्मच मैंने ये धनिया लिया है, आधा चम्मच मैंने नमक लिया है अपने जायके के हिसाब से, एक चम्मच मैंने मिर्चें ली हैं। ये धनिया मिर्चा आप अपने जायके के हिसाब से लीजिएगा। और मैंने क्वार्टर टी स्पून हल्दी ली है और आधा चम्मच मैंने भुना हुआ ज़ीरा लिया पिसा हुआ। तो ये मैंने मसाले सब ये तैयार कर लिए। अब हमने ये भेजा लिया है, ये हम भेजा उबाल लेंगे। इसको हम एक उबाल देंगे, जो इसकी बिसेंद है वो सब निकल जाएगी। तो देखिए मैंने ये पानी रख दिया कढ़ाई के अंदर उबलने के लिए और ये कितनी अच्छी तरीके से हमारा पानी उबल गया है। अब एक चम्मच मैंने नमक डाला है इसके अंदर, ज़रा सा और डाल दूँगी। और उसके साथ मैंने डाली है आधा चम्मच हल्दी डाली है। अब मैं इसके अंदर एक खौल आने दूँगी। ये पानी हमारा अच्छे से उबलने लगा है तो अब मैं इसके अंदर ये भेजा डाल दूँगी। ये सब मैं भेजा इसके अंदर डाल देती हूँ। तो मैंने ये सब भेजा पानी के अंदर डाल दिया है। अब मैं इसके अंदर एक चम्मच लहसुन अदरक का डालूँगी, जिससे हमारे भेजे के अंदर की जो बिसेंद होती है वो सब इसके अंदर से निकल जाएगी। और मैं इसको दो मिनट के लिए एक उबाल दे लूँगी। तो देखिए मैंने दो मिनट के लिए भेजे को पका लिया है पानी के अंदर और ये बहुत अच्छी तरीके से पक गया है। अब मैं इसे भेजे को इसमें से निकाल लूँगी। तो देख लिए मैंने ये भेजा सब पानी में से निकाल लिया है। अब मैं इसको भेजे को पकाऊंगी, जिसके लिए मैंने कढ़ाई के अंदर आधा कप मैंने तेल डाला है। ये मस्टर्ड ऑयल है और इससे भेजा बहुत अच्छा चटपटा बनता है। और मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसे गर्म कर लिया। अब हम इसके अंदर ये प्याज फ्राई करेंगे। इसे मुझे हल्का ट्रांसपेरेंट फ्राई करना है। तो देखिए ये हमारी प्याज हल्के भूरे कलर की हो गई है। अब मैं इसके अंदर ये लहसुन अदरक डालूँगी। ये मैं लहसुन अदरक डाल रही हूँ। इसे डाल के अच्छी तरीके से हम इसको दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो देखिए ये लहसुन अदरक डाल के मैंने दो मिनट तक भून लिया। अब मैं इसमें गरम मसाला डालूँगी।
एक चम्मच मैंने ज़ीरा लिया था, ये भी मैं सब इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए, बस एक मिनट के लिए इसको मैं भूनूँगी। जो गरम मसाला हमारा, इसके अंदर गरम मसाले की खुशबू हमारे तेल के अंदर आ जाए। अब मैं डालूँगी इसके अंदर ये टमाटर, जो मैंने पिसे हुए टमाटर लिए अब मैं ये डाल के इसे भूनूँगी। तो देखिए, ये मैंने टमाटर डालने के बाद में भी दो मिनट तक मसाले को भून लिया बहुत अच्छी तरीके से। अब मैं इसके अंदर ये मसाले डालूँगी। ये देखिए कितने अच्छी तरीके से हमारा ये सब मसाले जो मैंने डाले थे वो भुन गए। इसे मैं दो मिनट के, एक मिनट के लिए और भूनूँगी और अब मैं इसके अंदर ये मसाले डालूँगी। ये मसाले डाल के मैं इन्हें अच्छी तरीके से भून लूँगी। और जिस बर्तन में मैं मसाले लिए थे उसी बर्तन में मैं दो चमचे पानी लेके इसके अंदर डाल के और इसे बहुत अच्छे तरीके से मैं भून लूँगी। हल्की आंच पे मुझे भूनना है ये, जिससे कि हमारे प्याज भी गल जाएगी इसके अंदर और मसाले भी हमारे अच्छी तरीके से भुन जाएंगे। तो मैं ये भून लेती हूँ। तो देखिए मैंने ये कितने अच्छे तरीके से भून लिया है। अभी मैं इसके अंदर दही डाल के और इसे भूनूँगी। जब तक हमारा इसके अंदर दही का मज़ा ख़त्म नहीं हो जाता है और ये अच्छी तरीके से नहीं भूनता है, हम इसे इसी तरीके से भूनते रहेंगे। तो जितनी देर में हमारा मसाला भूनना है, इतनी देर में हम ये जो हमने भेजा उबाला था, हम उसकी छोटी छोटी बोटियाँ काट लेंगे और हम इसे मसाले को थोड़ी देर के लिए ढक के पकाएंगे, जिससे कि हमारा मसाला अच्छी तरीके से भुन जाएगा। तो देखिए हमारा मसाला कितने अच्छी तरीके से भुन गया है और इसके भुनने की बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। तो मैं अभी इसे दो मिनट तक और इसको ऐसे ही भूनूंगी चला चला के। तो देखिए हमने ये दो मिनट तक मसाले को बहुत ही अच्छे तरीके से भून लिया है और ये हमारा मसाला बहुत अच्छे तरीके से भुन गया है। तो अब हम इसके अंदर ये भेजा डालेंगे, जिसके हमने इतनी छोटी छोटी बोटियाँ करी हुई थी। अब हम ये भेजा इसके अंदर डाल देंगे। तो देखिए हमने ये भेजा मसाले में डाल दिया है। अब हम इसे भेजे को मसाले के अंदर डाल के बहुत अच्छे तरीके से हम भूनेंगे मसाले के साथ। तो मैं भून लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी। तो देखिए ये मैंने कितने अच्छे तरीके से मैंने ये दो मिनट के लिए और भूना है भेजे को डालने के बाद में। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे चलाऊंगी। इसके अंदर हम हल्की सी ग्रेवी रखेंगे थोड़ा सा इसमें बस डालूँगी और इसे चला लूँगी बहुत अच्छे तरीके से। वैसे इसी तरीके से मैंने ये थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाला है, एक बाउल के करीब छोटा वाला, और मैं इसको अच्छे तरीके से पका लूँगी। तो देखिए दो मिनट के लिए मैंने इसे ढक के पकाया था। अब मैं इसे आपको दिखाती हूँ। देखिए ये हमारा भेजा बिल्कुल तैयार है और कितनी अच्छी इसके ऊपर ग्रेवी आ गई है और रोगन भी आ गया है इसके ऊपर। अब मैं इसे हल्का सा हाथों से चलाऊँगी मिलाने के लिए और इसकी बहुत ही अच्छी हमारे पूरे घर में खुशबू आ रही है। अब मैं इसके अंदर ये जायके के लिए गरम मसाला डालूँगी जो भेजे के अंदर बहुत अच्छा जायका देगा। ये सब गरम मसाला मैंने आधा चम्मच लिया था, ये सब मैंने इसके अंदर डाल दिया। और ये डालने के बाद में मैं इसे मिला लूँगी। अब ये हमारा भेजा बिल्कुल तैयार है। तो देखिए गरम मसाला डालने के बाद में मैंने एक मिनट के लिए इसे पकाया था। अब मैं इसके अंदर हरा धनिया और हरी मिर्चें जो हमने काट के रखी हुई थी वो हम इसके अंदर डालेंगे। और ये हमारा भेजा बिल्कुल तैयार है। देखिए कितना शानदार हमारा बन के तैयार हुआ है। तो हरा धनिया और हरी मिर्चें डालने के बाद में मैं इसे चला लूँगी और चलाने के बाद में मैं इसे एक मिनट के लिए पकाऊंगी। और ये देखिए बिल्कुल हमारा भेजा बिल्कुल तैयार है। ये मैं आपको सर्व करके दिखाऊंगी। तो देखिए ये हमारी रेसिपी बिल्कुल तैयार है भेजे की। और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मुझे दुआओं में याद रखिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।